हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में किस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको एक चार्ट दिखाना चाहूँगा। देख सकते हैं ये जो चार्ट है ये आपका अदानी इंटरप्राइजेस का चार्ट है और यहाँ पे हमने 15 मिनट के टाइम फ्रेम वाला चार्ट यूज़ किया क्योंकि मोस्टली लोग 15 मिनट वाला टाइम फ्रेम चार्ट यूज़ करके इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं। तो यहाँ पे क्या कुछ हुआ आपको समझने की कोशिश करना, फिर मैं आपको वीडियो का टॉपिक भी बता दूंगा। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्या हुआ, जिस प्राइस पे ओपन हुआ है वही इसका लोएस्ट पॉइंट, यानी open equal to low pattern का यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है। और इसके बाद अगला कैंडल वेट करेंगे कंफर्मेशन के लिए। जैसे ही अगला कैंडल कंफर्म किया है यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करना, क्योंकि ये भी जबरदस्त ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन दिया है और साथ ही साथ ओपन इक्वल टू लो भी फॉर्म किया है। तो यहाँ पे हम एक और कंफर्मेशन कैंडल के लिए वेट करेंगे और कंफर्मेशन कैंडल आते ही हम अगले कैंडल पे बाई बाई करेंगे। उसके बाद एक और चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपका एक रेंज था लास्ट डे का, उस रेंज को भी ब्रेक करके ऊपर निकला और यहाँ पे हमें इसके ऊपर क्लोजिंग देखने को मिला। मतलब यहाँ पे जो छोटा सा रेंज बना था इस रेंज को भी ब्रेक करके ऊपर निकला है, यानी रेंज के बेसिस पे भी यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला और जैसे ही इसके ऊपर क्लोजिंग मिला है हम इसके ऊपर बाई करना प्रेफर करेंगे। यानी ये कैंडल ओपन होते ही हम यहाँ पे क्या करते हैं, बाई साइड की तरफ जाते हैं और उसके बाद स्टॉप लॉस, ये इसका लोएस्ट पॉइंट होता है। और जैसे ही बाई करते हैं क्या हुआ, प्राइस नीचे आया और यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। मतलब यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ पे एक जाल बिछाया गया bull trap, यानी ऑपरेटर्स के द्वारा एक गेम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं bull trap, यानी जो बुलिश मोमेंटम जो भी लोग रखते हैं या जो भी बायर्स होते हैं उनको ट्रैप किया जाता है और उसी को बोलते हैं bull trap. यानी यहाँ पे bull trap का हमारे पास एक परफेक्ट एग्जांपल था और दो दो रीजन है जिसके बेसिस पे बाई साइड की तरफ जाते हैं। और इसमें से आज बहुत सारे लोग अदानी इंटरप्राइजेज में ये जो मूव दिखाया है पहला 10 से 15 मिनट इसमें ट्रैप हुए होंगे। अब उसके बाद का मूव भी आपको समझना है। उसके बाद क्या कुछ हुआ वापस से मैं आपको बताता हूँ। ये जो कैंडल ये क्या फॉर्म किया, ये फॉर्म किया ओपन इक्वल टू हाई और ज़बरदस्त आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन किया। कुछ हद तक की बोल सकते हैं कि आपका इनगल्फिंग बेयरिश कैंडल भी है, यानी टोटल ग्रीन कैंडल को अपने अंदर संभाल लिया, इनगल्फ कर लिया। तो ये कैंडल देखते ही बहुत सारे लोग क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ जाने के बारे में सोचेंगे और इतना ज़बरदस्त रेड कैंडल के बाद सेल साइड की तरफ जाना बनता भी है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद प्राइस आपका नीचे गया भी है, लेकिन क्लोजिंग कहाँ पे दिया, हम इस प्राइस पे सेल करेंगे और क्लोजिंग आपका इसी के आसपास दिया और अभी देख सकते हैं इसी प्राइस के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे अगर आप सेल किए होंगे तो आपको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिला होगा। जो लोग सेल किए होंगे वो भी यहाँ पे ट्रैप हुए होंगे, यानी यहाँ पे bull trap के साथ साथ क्या हुआ, bear trap भी हुआ है, यानी जो लोग बेयरिश सेंटीमेंट रखते हैं या जो लोग सेल साइड की तरफ गए होंगे वो भी ट्रैप हुए होंगे। तो ये हमें परफेक्ट एग्जांपल देता है जहां पे बुल और बियर दोनों को ट्रैप किया गया, एक जाल बिछाया गया और उस जाल में दोनों ट्रैप हो सकते हैं, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा और बहुत सारे लोग लिटरली बोल रहा हूँ यहाँ पे ट्रैप भी हुए होंगे। तो इस बुल और bear trap से हम कैसे बच सकते हैं, और ये चीज़ हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, स्पेशली जो अदानी इंटरप्राइजेज जैसे हाई वोलेटाइल स्टॉक्स होते हैं उसमें इस तरह का हमें रेगुलर बेसिस पे सिचुएशन देखने को मिलता है। ये जो ट्रैप है, चाहे bull trap हो या bear trap हो, इसको हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं और इससे हम कैसे बच सकते हैं वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ, इसलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए अगर आप इस तरीके के बुल और bear trap से बचना चाहते हैं तो। तो जैसा कि मैंने बताया था यहाँ पे क्या कुछ हुआ था, bull trap और bear trap दोनों हुआ था, और चाहे जो लोग बुलिश सेंटीमेंट रखते हो या फिर बेयरिश सेंटीमेंट रखते हो दोनों यहाँ पे ट्रैप में फंस गए। और उसके बाद मार्केट देखिए आपका एक रेंज पकड़ लिया। जैसे आज मार्केट का मूव ही हो, बियर्स या फिर बुलिश जो भी सेंटीमेंट लोग रखते हैं दोनों को ट्रैप करने के लिए मार्केट आज ओपन ही हुआ था, ऐसा ही लग रहा है, क्योंकि इसके बाद मार्केट एक आपका रेंज पकड़ लिया और ना ही ज़्यादा अपसाइड जा रहा और ना ही ज़्यादा डाउन साइड जा रहा है। तो यहाँ पे जो लोग सेल किए होंगे उनका स्टॉप लॉस तो हिट नहीं हुआ होगा, उनका स्टॉप लॉस इसके आसपास होगा, लेकिन उनको यहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट भी नहीं मिला होगा। और अल्टीमेटली जब प्राइस यहाँ पे ऊपर गया होगा तो डर के मारे निकल भी गए होंगे, यानी तो जो भी बने होंगे वो कॉस्ट टू कॉस्ट या फिर थोड़ा बहुत प्रॉफिट या फिर थोड़ा बहुत लॉस में निकल गए होंगे। मतलब आज बुल और बियर दोनों के लिए परफेक्ट ट्रैप बिछाया गया था। इस ट्रैप को हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, इसके लिए हम दो इंडिकेटर का इस्तेमाल किए हैं। देख सकते हैं यहाँ पे हम स्टडीज में गए हैं और वॉल्यूम प्रोफाइल और पाइवट पॉइंट, ये दो इंडिकेटर का इस्तेमाल किए। तो ये दो इंडिकेटर का इस्तेमाल आप किसी भी ब्रोकरेज फॉर्म में कर सकते हैं। यहाँ पे हमने Zerodha के काइट ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को लिया है। अगर आपके ब्रोकरेज फॉर्म में ऐसा नहीं है, ये दोनों इंडिकेटर नहीं है, तो आप यहाँ पे Zerodha में स्विच कर सकते हैं, नहीं तो वैसे चेक कीजिएगा तो आपके ब्रोकरेज फॉर्म के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में भी ये सारा मिल जाएगा। नहीं मिलेगा तो आप Zerodha में Demat account ओपन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब यहाँ पे देखिए ये दो इंडिकेटर के बदौलत हम कैसे यहाँ पे बुल और bear trap से बच सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ओपन इक्वल टू लो का फॉर्मेशन किया, उसके बाद प्राइस आपका ऊपर गया और यहाँ पे हम वेट करेंगे कंफर्मेशन कैंडल के लिए। उसके बाद कंफर्मेशन कैंडल ये बना। अब इसके बाद यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ जाना, और जब हम बाई साइड की तरफ जा रहे थे तो यहाँ पे हमने क्या देखा, ये जो लाइन है ये हमारा पाइवट पॉइंट का लाइन है, और ये लाइन क्या काम करेगा, ये लाइन हमारा रेसिस्टेंस के रूप में काम करेगा। तो अगर यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ जाना भी है इस कैंडल के बाद, तो हम कब जाएंगे, अगर इसको ब्रेक करके ऊपर निकलता और इसके ऊपर क्लोजिंग देता है, ठीक है, ये पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, तो हमें क्लोजिंग बेसिस पे रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होना चाहिए। अगर रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया तब हम यहाँ पे अपसाइड मूव यानी बाई साइड की तरफ जाना यहाँ पे प्रेफर करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ ही नहीं है, सिर्फ रेजिस्टेंस लेवल को टच किया और वहाँ से नीचे आ गया। मतलब यहाँ पे जो बाई करके हम ट्रैप हो सकते थे वो ट्रैप से यहाँ पे हम आसानी से बच सकते हैं। यानी एक जो ट्रैप था bull trap, उस bull trap से हम बच गए। किसके बेसिस पे? पाइवट पॉइंट के बेसिस पे यहाँ पे हम bull trap से आसानी से क्लियर कट बच गए। और ऐसा कोई भी कर सकते हैं, अगर आप यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल देख लेते हैं तो कोई भी बाई नहीं करते, चाहे वो बिगनर्स हो या फिर एक्सपर्ट हो, कोई भी यहाँ पे बाई करना प्रेफर नहीं करते, बाई करते हैं इसके ऊपर ही, ठीक है। दूसरा सेम bull trap से आप एक और इंडिकेटर के बदौलत बच सकते हैं, वो है आपका वॉल्यूम प्रोफाइल। अगर यहाँ पे वॉल्यूम प्रोफाइल को देखें तो जैसे ही इस लेवल के आसपास आते हैं, ये क्लोजिंग यहाँ पे दिया, जैसे इस लेवल के आसपास आते हैं तो यहाँ पे देखिए वॉल्यूम आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। वॉल्यूम बहुत कम है, मतलब क्या है कि यहाँ पे बायर्स का एरिया खत्म हो गया। जो बायर्स का एरिया था वो इसी के आसपास बायर्स का एरिया था, इसके ऊपर जैसे ही जाएंगे यहाँ पे किसका एरिया होगा, यहाँ पे सेलर्स का एरिया होगा। मतलब यहाँ पे हमें बाय साइड की तरफ नहीं जाना था, बाय साइड की तरफ कहीं से भी सपोर्ट नहीं मिल रहा था। तो अगर आप यहाँ पे पाइवट पॉइंट या वॉल्यूम प्रोफाइल दोनों में से किसी एक इंडिकेटर का भी इस्तेमाल करते हैं तो आज जो यहाँ पे bull trap बिछाया गया जिसमें कुछ लोग जरूर फंसे होंगे, उस bull trap से आप बच सकते थे। और आगे भी अगर इस तरह का सिचुएशन आता है तो आप यहाँ पे बच सकते हैं। इसलिए जब भी आपको इस तरह का सिचुएशन देखने को मिले, आप एटलीस्ट ये दो इंडिकेटर का इस्तेमाल जरूर कीजिए, पाइवट पॉइंट और वॉल्यूम प्रोफाइल। और इसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं। मैं आपको लास्ट में अपने यूट्यूब चैनल पर ले जाके वो वीडियो दिखा दूंगा, नहीं तो उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप आई बटन पे क्लिक करके भी वो वीडियो देख सकते हैं। अब यहाँ पे जो bear trap हुआ उससे हम कैसे बच सकते हैं वो भी यहाँ पे आपको समझाता हूँ। देखिए ये कैंडल देखने के बाद यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। और बहुत सारे लोग यहाँ पे सेल साइड की तरफ गए भी होंगे, क्योंकि इंट्राडे में हमें अपॉर्चुनिटी फाइंड करना होता है। अगर हम ज़्यादा वेट करेंगे तो हम अपॉर्चुनिटी को मिस भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, ये कैंडल पे यहाँ पे हम सेल करेंगे। लेकिन जैसे हम सेल करेंगे या फिर सेल करने से पहले हमने क्या देखा कि यहाँ पे एक हमारा पाइवट पॉइंट भी है, और ये पाइवट पॉइंट क्या काम करेगा, ये पाइवट पॉइंट हमारा सपोर्ट के रूप में काम करेगा। तो अगर हम यहाँ पे सेल भी करते हैं, हम अपना टारगेट प्राइस कहाँ पे रखेंगे, यहीं पे हम अपना टारगेट प्राइस रखेंगे, यानी यही हमारा क्या बन जाएगा, यही हमारा टारगेट बन जाएगा। या नहीं तो हम सेल कब करेंगे, इसको ब्रेक करके नीचे आएगा तभी हम सेल करेंगे, या नहीं तो अगर हम ऊपर सेल करते हैं ये टारगेट प्राइस बन जाएगा। दोनों में से अगर हम कोई भी कंडीशन अप्लाई करते हैं, चाहे यहाँ पे सेल करके ये टारगेट प्राइस हो या फिर इसको ब्रेक करके नीचे जाएगा तब हम सेल करेंगे, दोनों कंडीशन में यहाँ पे हम bear trap से बच सकते हैं। क्योंकि अगर आप यहाँ पे सेल करते हैं तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हो जाता है और यहाँ पे आप प्रॉफिट बुक करके निकल सकते थे और आप यहाँ पे ट्रैप में नहीं फंस सकते। तो अगर हम पाइवट पॉइंट यूज करते हैं तो बुल के साथ साथ bear trap से भी यहाँ पे हम आसानी से बच सकते थे।
देखिए कितनी सिंपल तरीके से यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, बस आपको विजुलाइज करना, अपना आंख ओपन करना और आपको क्लियर सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल दिख जाएगा। और इसके बीच में ही ट्रैप किया। और जो लोग इस तरह के इंडिकेटर का इस्तेमाल नहीं करते वो आज बुल और बियर दोनों ट्रैप में जरूर फंसे होंगे, चाहे जो लोग बाई किए होंगे या जो लोग सेल किए होंगे, दोनों को यहाँ पे नुकसान हुआ होगा या फिर नुकसान नहीं भी होगा तो प्रॉफिट नहीं मिला होगा। अल्टीमेटली ब्रोकरेज चार्ज आपको अपने जेब से ही पे करना पड़ा होगा। उसके बाद अगर हम यहाँ पे वॉल्यूम प्रोफाइल की बात करें तो उसके बदौलत हम बियर ट्रैप से कैसे बच सकते हैं। वॉल्यूम प्रोफाइल में भी अगर आप इस लेवल पे देखें, इस पार्टिकुलर लेवल पे देखें, अगर हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाते हैं तो यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, इस पार्टिकुलर रीजन पे आ जाए जहाँ पे इसका लोएस्ट पॉइंट बना है, यहीं पे आते हैं हम क्या देखेंगे, यहाँ पे जो वॉल्यूम है, अभी आपको वॉल्यूम थोड़ा सा ज़्यादा भी लग रहा है, लेकिन इस टाइम पे जब था इस टाइम पे वॉल्यूम आपको इसके बराबर था, यानी वॉल्यूम आपका बहुत कम देखने को मिल रहा था। यानी यहाँ से भी हमें क्लियर कट इंडिकेशन मिल गया था इस पार्टिकुलर जोन के नीचे क्या है, इस पार्टिकुलर जोन के नीचे सेलर्स नहीं है। अगर मार्केट इस पार्टिकुलर जोन को ब्रेक करके नीचे टिकता है तभी हम फ्रेश सेल पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं, यानी तो अगर हम यहाँ पे सेल करते हैं तो हमारा टारगेट इसी के आसपास होगा। यानी पाइवट पॉइंट हो या फिर वॉल्यूम प्रोफाइल हो, दोनों हमें सेम चीज बता रहा और वो हमें क्लियर कट बता रहा है कि यहाँ पे bull trap और bear trap हो सकता है, उससे आपको बचना और उससे बचने के लिए ये हमें सारा कुछ प्रोवाइड करके भी दे रहा है। सो, उम्मीद करते हैं कि यहाँ पे आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा कि कैसे आप वॉल्यूम प्रोफाइल और पाइवट पॉइंट इंडिकेटर का इस्तेमाल करके इस तरीके के ट्रैप से बच सकते हैं जो कि ऑपरेटर्स या फिर बड़े-बड़े ट्रेडर्स आपके लिए बिछाते हैं। तो चलिए अब मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पे ले चलता हूँ और दिखाता हूँ कि कौन सा वीडियो आपको देखना है। तो यहाँ पे आपको हमारे YouTube channel equity2commodity के होम पेज पे आना और यहाँ पे आपको वेरीफाइड वाला बटन जरूर चेक कर लेना, क्योंकि इस तरह के कुछ कुछ फ्रॉड चैनल भी आपके सामने आते हुए देख सकते हैं, उन पे आपको नहीं जाना, सिर्फ आपको हमारे YouTube channel equity2commodity के होम पेज पे जाना जो कि वेरीफाइड है। तो यहाँ पे आपको ये वाला वीडियो दिख रहा होगा, intraday trading strategy based on pivot point and VWAP. तो ये वीडियो आपको देखना है जिसमें हमने पाइवट पॉइंट के ऊपर बात किया और हमने वॉल्यूम प्रोफाइल के ऊपर भी अलग वीडियो में बात किया, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। और यहाँ पे आप पाइवट पॉइंट का कैसे इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। सो, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, क्योंकि यहाँ पे हम रेगुलर बेसिस पे आपको जो ऑपरेटर्स ट्रैप बिछाते हैं, आपके लिए जाल बिछाते हैं, उससे हम आपको अपडेट करते रहते हैं। सो, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।